हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत करती हूँ एक बार फिर से मैं आप सभी का मेरे इस YouTube channel S W T B com classes में। आज के इस वीडियो में हम स्टैटिस्टिकल मेथड, जो कि बी कॉम थर्ड सेमेस्टर का एक सब्जेक्ट है, उसके बारे में जानेंगे, जिसमें मैंने statistics क्या होता है ये चीज़ें डिस्कस की हुई हैं डिटेल में। सो स्टूडेंट्स, statistics की डेफिनेशन, meaning, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में शेयर हैं, जिसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe करना ना भूलिएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपसे ओरिजिन के बारे में डिस्कस करूंगी, जो कि statistics की ओरिजिन आखिर हुई कहाँ से, इसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, statistics as a subject has a very long history, यानी कि एक एज अ सब्जेक्ट देखें तो इसकी बहुत ही लंबी कहानी है, बहुत ही लॉन्ग हिस्ट्री है। The word statistics seems to have been derived from the Latin word status और the Italian word statistica, statista और the German word statistic और the French word statistique. So दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो स्टैटिक्स शब्द है, यानी कि जो स्टैट शब्द है, वो कौन कौन से वर्ड से डिराइव किया गया है। पहले तो लैटिन लैंग्वेज में डिराइव किया गया है, जो कि है स्टेटस। इटालियन में डिराइव किया गया है स्टैटिस्टिक, स्टैटिस्टा कहते हैं जिसमें, जर्मन में इसको स्टैटिस्टिक कहते हैं और फ्रेंच में इसको स्टैटिस्टिक you कहते हैं। सो, इसमें आप देख सकते हैं कि अलग-अलग लैंग्वेज में इसको डिराइव किया गया है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। All the terms means political state, यानी कि जितने भी टर्म्स हैं उनका मतलब है political state. For the first time the word was used by professor Gottfried and G F von Bride Field in their famous work Elements of Universal Erudition 1770। यानी कि ये जो जितने भी टर्म्स हैं उसका मतलब है पॉलिटिकल स्टेट। पहली बार इस शब्द को, इस वर्ड को यूज़ किया गया था प्रोफेसर गॉटफ्राइड और जे एफ वॉन ब्राइड के द्वारा। कौन से फील्ड में? उनके एलिमेंट्स ऑफ यूनिवर्सल इरुडिक्शन के फील्ड में। सो I hope आपको ओरिजिन क्लियर हो गया होगा। आइए आइए चलते हैं कि statistics की डेफिनेशन, परिभाषा कौन-कौन सी है, कौन कि, अ, किसने किसने statistics की डेफिनेशन दी है।
सो, तो डेफिनेशंस हैं कुछ STATISTICS के, जो कि कुछ uh, लोगों ने दिए, जो भी uh, इसमें आप देख सकते हैं ए एल बॉली की डेफिनेशन है ये। आइए देखते हैं कि इन्होंने स्टैट्स के बारे में क्या कहा है। So statistics are numerical statements of facts in any department of inquiry placed in relation to each other. यानी कि इन्होंने कहा है कि स्टैट्स जो है, STATISTICS जो है, सांख्यिकी जो है, हिंदी में इसको सांख्यिकी कह सकते हैं, ये जो है एक न्यूमेरिकल स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट है किसी भी डिपार्टमेंट का, जिसमें आप कह सकते हैं कि सांख्यिकी एक दूसरे के संबंध में रखे गए जांच के किसी भी विभाग में तथ्यों के संख्यात्मक यानी कि न्यूमेरिकल स्टेटमेंट का विवरण है। सो, तो इन्होंने ये चीज़ बोली है स्टैट्स के बारे में। अब दूसरी डेफिनेशन हम जानेंगे जो कि है वलिस एंड रॉबर्ट्स की। इन्होंने कहा है कि statistics may be regarded as a body of methods for making, for making wise decisions in the face of uncertainty. यानी कि ये जो डेफिनेशन है ये नैरो है क्योंकि इसकी जो लिमिट है स्कोप ऑफ STATISTICS के स्टैटिस्टिकल मेथड में, वो एक वैलिड डिसीजन बताती है। अब आइए देखते हैं कि इन्होंने जो वैलिस और रॉबर्ट ने जो डेफिनेशन दी है इसकी हिंदी meaning क्या होती है। सो, तो आप जो अनसर्टेनिटी की जो स्थिति होती है, यानी कि अनसर्टेनिटी की इन्होंने बताया कि अनसर्टेनिटी की स्थिति में बुद्धिमान निर्णय लेने के लिए स्टैटिस्टिक को विधियों के निकाय के रूप में माना जा सकता है। तो इन्होंने ये चीज़ बोली है STATISTICS की डेफिनेशन में। I hope आपको दोनों डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी फ्रेंड्स। सो, दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है या फिर आपके ज्ञान को बढ़ाने में थोड़ी सी मदद करता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.